हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 7.4 का Question number 5। तो Question number 5 क्या कहता है, how quickly can you do this. आप कितनी जल्दी ये सब कर सकते हैं। फिल अप्रोप्रिएट साइन, ये जो हमारे पार्ट्स दे रखे हैं इसके अंदर हमें ये वाले जो भी साइन अप्रोप्रिएट है उसको फिल करना है। बेसिकली जो है fractions को हम तीन तरीके से कंपेयर कर सकते हैं। पहले तो हम देखते हैं कि उसका डिनोमिनेटर सेम है या फिर नहीं है, दूसरा फिर देखते हैं कि न्यूमरेटर सेम है या फिर नहीं है, उसके बाद में अगर दोनों चीज़ें सेम नहीं हैं तो हम एलसीएम लेके डिनोमिनेटर को सेम करते हैं। अब यहाँ पे ए वाला पार्ट देखो, ए वाले पार्ट में यहाँ पे वन है, यहाँ पे वन है, इसका मतलब न्यूमरेटर सेम है। अगर हम डिनोमिनेटर में देखें तो यहाँ पे टू है, यहाँ पे फाइव है, और हम जानते हैं कि जो फाइव होता है वो हमारा टू से ग्रेटर होता है, लेकिन यहाँ पे जब नीचे होता है ना तो ये साइन जो है उल्टा हो जाएगा, जिधर फाइव है उधर छोटा हो जाएगा और जिधर टू है उधर बड़ा हो जाएगा। अब बी वाला पार्ट देखो, बी वाले पार्ट में क्या दे रखा है, two upon four, three upon six. जब भी हम fractions को कंपेयर करेंगे तो सबसे पहले उसको हम सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखेंगे। तो यहाँ पे बी वाले को हम पहले सिंपलेस्ट फॉर्म में लिख लेते हैं। तो यहाँ पे ये टू अपॉन फोर दे रखा है, अगर हम इसको देखें तो यहाँ पे टू वन जा टू, टू टू जा फोर, ये थ्री अपॉन सिक्स दे रखा है, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स। तो यहाँ पे हमने देखा कि ये भी वन बाई टू आ गया, ये भी वन बाई टू आ गया, तो यहाँ पर ये क्या होगा, इक्वल होगा। अब सी वाला पार्ट देख रहे थे, सी वाले पार्ट में ये थ्री दे रखा है, ये टू दे रखा है, न्यूमरेटर तो सेम है नहीं, डिनोमिनेटर में यहाँ पे फाइव दे रखा है, यहाँ पे थ्री दे रखा है, तो डिनोमिनेटर भी सेम नहीं है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, डिनोमिनेटर का एलसीएम लेंगे, यानी फाइव और थ्री का एलसीएम लेंगे। तो फाइव और थ्री का अगर हम एलसीएम ले तो क्या आएगा, थ्री वन, यहाँ पे फाइव लिख देंगे, थ्री वन ज़ा थ्री और फिर फाइव लेंगे, फाइव वन ज़ा फाइव और इस वन को उतार देंगे। यहाँ पे थ्री फाइव आया तो एलसीएम क्या हो जाएगा, LCM is equals to three into five, यानी फिफ्टीन आ जाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमें डिनोमिनेटर को फिफ्टीन बनाना है। तो फिफ्टीन बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, इधर हम थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे और इधर हम फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, ऊपर नीचे दोनों तरफ। तो अब अगर हम इसको देखें तो ये क्या हो जाएगा, नाइन अपॉन फिफ्टीन, और यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, टेन अपॉन फिफ्टीन। अब यहाँ पे डिनोमिनेटर सेम हो गया तो हम सिर्फ न्यूमरेटर को कंपेयर करेंगे। तो यहाँ पे ये नाइन है, ये टेन है, और हम जानते हैं कि टेन जो है वो नाइन से ग्रेटर होता है, तो इसका मतलब ये वाला फ्रैक्शन भी ग्रेटर हो जाएगा। जब न्यूमरेटर अलग अलग होते हैं ना, डिनोमिनेटर अगर सेम है तो जैसा साइन यहाँ पे होता है वैसा ही हम लगाते हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ पे उल्टा हो जाता है। तो यहाँ पे कौन सा साइन आएगा, ये वाला। अब हम डी वाला पार्ट देख लेते हैं। तो डी वाला पार्ट क्या दे रखा है, थ्री अपॉन फोर, टू अपान एट। तो fractions को हम जब भी कंपेयर करेंगे तो सबसे पहले उसको सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखा होना चाहिए। यहाँ पे अगर हम थ्री अपॉन फोर को देखें तो यहाँ पर ये तो सिंपलेस्ट फॉर्म में है क्योंकि हम कोई भी कॉमन नंबर से डिवाइड नहीं कर सकते, लेकिन यहाँ पे अगर हम देखें तो इसमें हम टू से डिवाइड कर सकते हैं क्योंकि ऊपर वाला भी टू से डिविजिबल है और नीचे वाला भी टू से डिविजिबल है। तो ये क्या हो जाएगा, टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा एट। तो अब यहाँ पे देखो ये फोर है, ये फोर है, इसका मतलब डिनोमिनेटर सेम हो गया। न्यूमरेटर में देखें तो ये थ्री है, ये वन है, थ्री हमारा वन से ग्रेटर होता है तो इसका मतलब ये वाला फ्रैक्शन भी इस फ्रैक्शन से ग्रेटर होगा। नेक्स्ट वाला पार्ट देख लेते हैं, ई वाला three upon five, six upon five. अब यहाँ पे डिनोमिनेटर तो सेम ही दे रखा है तो हम न्यूमरेटर को देखेंगे, यहाँ पे ये थ्री दे रखा है, ये सिक्स दे रखा है और सिक्स जो है वो थ्री से ग्रेटर होता है, तो इसका मतलब ये वाला फ्रैक्शन भी इस फ्रैक्शन से ग्रेटर होगा। एफ वाला देख लेते हैं, यहाँ पे ये नाइन दे रखा है, ये नाइन दे रखा है, डिनोमिनेटर सेम है। न्यूमरेटर को सिर्फ देखेंगे तो न्यूमरेटर में इधर सेवन है, इधर थ्री है, तो यहाँ पे सेवन हमारा थ्री से ग्रेटर होता है, तो इसका मतलब ये फ्रैक्शन भी इस फ्रैक्शन से ग्रेटर होगा। नेक्स्ट आता है हमारा जी वाला, जी क्या दे रखा है वन अपॉन फोर और इधर दे रखा है टू अपॉन एट। तो सबसे पहले तो हम सिंपलेस्ट फॉर्म में करेंगे, तो यहाँ पे अगर हम देखें तो टू अपॉन एट दे रखा है, यहाँ पे टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा एट। अब एक चीज़ देखो, जैसे यहाँ पे ये नाइन दे रखा था और इधर थ्री अपॉन नाइन दे रखा था, ये हमारा सिंपलेस्ट फॉर्म में नहीं है, लेकिन हमने इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में इसलिए नहीं किया क्योंकि हमारे यहाँ पे डिनोमिनेटर सेम हो रहे हैं। तो अगर न्यूमरेटर या डिनोमिनेटर सेम हो रहे हों और अगर वो सिंपलेस्ट फॉर्म में नहीं भी दे रखा हो तब भी हमें उसे सिंपलेस्ट फॉर्म में करने की ज़रूरत नहीं। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ऊपर वन दे रखा है, इधर टू दे रखा है, यहाँ पे फोर दे रखा है, इधर एट दे रखा है, तो ना तो डिनोमिनेटर इक्वल है ना ही न्यूमरेटर इक्वल है, इसीलिए हम इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में कर रहे हैं। ठीक है, तो टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा एट, तो ये वन अपॉन फोर आया और वन अपॉन फोर इधर भी दे रखा है, तो इसको हम इक्वल साइन लगा देंगे। नेक्स्ट देख लेते हैं, यहाँ पे क्या दे रखा है six upon ten, four upon five. अब यहाँ पे ये फोर अपॉन फाइव तो सिंपलेस्ट फॉर्म में दे रखा है, लेकिन यहाँ पे सिक्स अपॉन टेन जो है वो क्या है, सिंपलेस्ट फॉर्म में नहीं है और न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर भी सेम नहीं है, तो इसको हम सिंपलेस्ट फॉर्म में पहले करेंगे। तो ये क्या होगा, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फाइव ज़ा टेन, तो इधर आ गया थ्री अपॉन फाइव, इधर हमारा फोर अपॉन फाइव दे रखा है, फोर जो है वो थ्री से ग्रेटर होता है, इसका मतलब ये फ्रैक्शन भी इस फ्रैक्शन से ग्रेटर होगा। नेक्स्ट हमारा आई वाला पार्ट दे रखा है थ्री अपॉन फोर, यहाँ पे ये हमारा सिंपलेस्ट फॉर्म में दे रखा है और इधर दे रखा है सेवन अपॉन एट, ये भी हमारा सिंपलेस्ट फॉर्म में दे रखा है। और यहाँ पे हम देख सकते हैं ना न्यूमरेटर सेम है और ना ही डिनोमिनेटर सेम है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, डिनोमिनेटर का एलसीएम लेंगे। तो फोर और एट का एलसीएम लेते हैं, तो फोर और एट का एलसीएम क्या आएगा हमारा, यहाँ पे पहले हम टू से देखेंगे, टू टू ज़ा फोर, टू फोर ज़ा एट, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, फिर टू से वन, टू वन ज़ा टू। एलसीएम आएगा two into two into two यानी एट। तो डिनोमिनेटर में हमें एट लाना है, तो इधर तो एट पहले से दे रखा है, हमें यहाँ पे इसको एट लाना है, तो क्या करेंगे, टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यहाँ पे ये हो जाएगा six upon eight, six upon eight. अब हमारे डिनोमिनेटर सेम हो गए, तो हम न्यूमिनेटर को कंपेयर करेंगे। यहाँ पे ये सिक्स दे रखा है, ये सेवन दे रखा है, सेवन हमारा सिक्स से ग्रेटर होता है, तो ये वाला फ्रैक्शन जो है वो इस वाले फ्रैक्शन से ग्रेटर होगा। नेक्स्ट पार्ट देख लेते हैं। यहाँ पे ये सिक्स अपॉन टेन दे रखा है, ये थ्री अपॉन फाइव दे रखा है। अब यहाँ पे ये तो हमारा सिंपलेस्ट फॉर्म में दे रखा है, लेकिन ये नहीं दे रखा है, ठीक है, तो इसको हम सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखेंगे। तो ये हो जाएगा टू थ्री ज़ा सिक्स, ये हो जाएगा टू फाइव ज़ा टेन, ये थ्री अपॉन फाइव आ गया, यहाँ पे थ्री अपॉन फाइव दे रखा है, तो ये इक्वल हो जाएगा। के वाला पार्ट देख लेते हैं, तो ये हमारा क्या दे रखा है, फाइव अपॉन सेवन, ये दे रखा है फिफ्टीन अपॉन ट्वेंटी वन। अब यहाँ पे ना तो न्यूमरेटर सेम है और ना ही डिनोमिनेटर सेम है, लेकिन यहाँ पे अगर हम देखें तो ये सिंपलेस्ट फॉर्म में दे रखा है, ये सिंपलेस्ट फॉर्म में नहीं दे रखा है। तो हम क्या करेंगे, इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखेंगे। तो यहाँ पे हम इसको थ्री से डिवाइड करेंगे, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, इसको करेंगे थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, तो फाइव अपॉन सेवन इधर भी आ गया, फाइव अपॉन सेवन इधर भी आ गया, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा। लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।